रात को बिस्तर में लेटने के बाद तीन चार घंटे नींद का इंतज़ार करना और कई बार तो पूरी रात नींद के इंतज़ार में गुजार देना, दुनिया के 50 परसेंट लोगों के साथ ऐसा होता है। अगर आप भी उनमें से एक हैं तो आज का वीडियो आप ही के लिए है, क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ तीन ऐसी टेक्निक जो तीनों ही एक से बढ़कर एक हैं, हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव हैं, लाखों लोगों को इसका फ़ायदा हुआ है। ये आपके शरीर को रिलैक्स करेगी, मन को रिलैक्स करेगी। इसमें हम एक्यूप्रेशर भी यूज़ करेंगे और साथ में एक प्राणायाम भी यूज़ करेंगे। ये आपके शरीर और मन को बिल्कुल शांत कर देने वाली टेक्निक्स हैं। आपके जो मन में थॉट्स चल रहे हैं दिन भर के, वो सब ख़त्म हो जाएंगे और आप पूरी रात चैन की नींद सो पाएंगे। जो पहला स्टेप है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि सोने से पहले हमारे बॉडी को, माइंड को ये मैसेज देना बहुत ज़रूरी है कि ये हमारे नींद का समय है। तो आपको क्या करना है, अपना डिनर जल्दी कर लेना है सोने से तीन चार घंटे पहले, ताकि इस वक्त आप आराम से सो पाएँ। और अब हम हाथों की मसाज करेंगे। ये मसाज इतनी इफ़ेक्टिव है कि आपको दूसरे और तीसरे स्टेप तक जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें हम बहुत सारे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स को प्रेस करने वाले हैं और ये आपको कब नींद की तरफ ले जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। जो भी आपकी फेवरेट क्रीम है, ऑयल है, वो अपने हाथों में इस तरह से लगा लें और दोनों हाथों को अच्छे से मसल लें। जब हथेलियों में बढ़िया सी गर्माहट आ जाए तो अपनी फिंगर्स को इस तरह से प्रेस करना है। अच्छे से प्रेशर देते हुए अंगूठा, उंगली सबकी बढ़िया सी मसाज करनी है। इनके जो फिंगर टिप्स हैं उन्हें दबाना है आपको और ये दोनों हाथों में करना है आपको। तो हमारी उंगलियों में जो बहुत सारे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं जो आपके पूरी बॉडी के साथ साथ ब्रेन से भी कनेक्टेड होते हैं, तो ये करने से आपकी बॉडी रिलैक्स होगी और ब्रेन में जो आपके न्यूरॉन्स हैं जो मैसेजेस ले जाते हैं उनको बढ़िया सा मैसेज मिलेगा कि ये आपकी नींद का समय है। इस तरह के जो रिचुअल्स होते हैं ना वो बहुत इफ़ेक्टिव होते हैं। ये आपके शरीर को, मन को ये बताते हैं कि ये आपकी नींद का समय है। कुछ लोग इसके लिए पैर धोने के बाद सोते हैं या कुछ लोग रात का ड्रेस एक अलग रखते हैं, वो ड्रेस पहनकर ही सोते हैं। और मैं, मुझे जैसे ये बहुत पसंद है ये एक्यूप्रेशर मसाज, इससे बहुत अच्छी नींद आती है, बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स हैं इसके। तो कुछ नहीं करना है, आराम से बिस्तर पर बैठकर आप इस अभ्यास को कर सकते हैं। ये करते करते ही आप इतना रिलैक्स हो जाएंगे कि दूसरे और तीसरे स्टेप की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये मसाज के बाद आप ये एक्यूप्रेशर पॉइंट दबा दें। ये जो दोनों फिंगर्स हैं ना, इनके बीच से यहाँ आएंगे तो ये एक नॉच सा मिलेगा यहाँ पे, इस गड्ढे में इस तरह से आप अपने प्रेशर देते हुए थंब से दो मिनट ये एक्यूप्रेशर दें। इस वक्त आप आंखें बंद कर लें, डीप ब्रीदिंग करते रहें। ये बहुत रिलैक्सिंग है। दोनों हाथों में आपको इसे करना है। ठीक है, ये हो गया पहला स्टेप। अब आप आराम से लेट जाएं। जिस पोजीशन में आपको लेटना पसंद है, पीठ के बल लेट पाएँ तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप करवट से भी लेट सकते हैं। आराम से लेट जाएं, अपने पूरे शरीर को रिलैक्स कर लें। अपने हाथ, पैर, कंधे बिल्कुल ढीले छोड़ दें। कहीं अगर आपको कुशन की ज़रूरत है, पिलो की ज़रूरत है तो वो लगा लें, यानी कंप्लीट रिलैक्सेशन में आपकी बॉडी आ जाए। अब आप अपनी आंखें बंद कर लें और जो इंस्ट्रक्शंस मैं दे रही हूँ उन्हें सुनते जाएं और वैसा वैसा करते जाएं। पूरा ध्यान अपने चेहरे की तरफ ले आएं, ख़ास तौर से अपनी आंखों के आसपास। जैसे ही आपका ध्यान आंखों पर जाता है, आपकी आंखें रिलैक्स हो जाती हैं, क्योंकि यही वो भाग है जो लेटने के बाद भी एकदम स्ट्रेस्ड रहता है। पलकें जल्दी जल्दी झपकती रहती हैं, हम कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं। तो अपनी आंखों को बिल्कुल रिलैक्स कर लें। आंखों की तरफ ध्यान रखते हुए एक गहरा सांस भरें और पूरा सांस बाहर छोड़ दें। अब अपना ध्यान अपने मुंह की तरफ लाएं, लिप्स की तरफ। लिप्स को रिलैक्स करें। आपकी आंखें बंद ही हैं, बंद आंखों से अपना ध्यान अपने मुंह के अंदर ले जाएं। देखिए इस वक्त अगर आपके जॉज, आपके जबड़े कसे हुए हैं तो उन्हें ढीला छोड़ दें। अपनी जीभ को रिलैक्स कर दें, बिल्कुल ढीला। महसूस करें इस वक्त आपकी जीभ पर कैसा स्वाद है। जीभ सूखी है या गीली है? आपकी जीभ मुंह में कहाँ कहाँ पर टच हो रही है? बारीकी से एक एक चीज़ को देखें। फिर से अपना ध्यान मुंह से बाहर ले आए अपने कंधों की तरफ और कंधों को एकदम रिलैक्स करें। आप पाएंगे कि कई बार स्ट्रेस के कारण हमारे कंधे एकदम टाइट होते हैं, जकड़े हुए होते हैं, उन्हें बिल्कुल ढीला छोड़ दें। अपने फोरहेड की तरफ ध्यान लाएं, माथे की तरफ। बिल्कुल रिलैक्स करें अपने माथे को, वहाँ पर कोई शिकन ना हो।
अपने गालों पर ध्यान ले जाएं, गालों को रिलैक्स करें, अपने नाक को रिलैक्स करें। उसके लिए कुछ प्रयास नहीं करना है, बस वहाँ ध्यान ले जाना है, वो भाग अपने आप रिलैक्स होता जाएगा। और इस रिलैक्सेशन को आप फील करते जाएं, महसूस करें कि आप इस वक्त एकदम आरामदायक स्थिति में हैं, बहुत अच्छा फील कर रहे हैं। अभी भी अगर शरीर के किसी और भाग में कहीं अकड़ाहट लग रही हो, अनईजीनेस लग रही हो, तो उस भाग को भी रिलैक्स कर दें। यानी पूरा शरीर इस वक्त एकदम कंप्लीट आराम की अवस्था में आ जाए। अपने कानों की तरफ ध्यान ले जाएं। कानों में मेरी आवाज़ को जाते हुए सुनें। पूरे चेहरे की तरफ ध्यान लाएं और एक लंबा गहरा सांस भरें और धीरे-धीरे सांस बाहर छोड़ दें। सिर के तरफ ध्यान ले जाएं। सिर के सबसे ऊपर का जो स्थान होता है, चोटी का स्थान, वहाँ पर ध्यान ले जाएं, टॉप ऑफ द हेड, और महसूस करें वो भाग एकदम रिलैक्स हो रहा है। इतना करते करते आपका शरीर एकदम रिलैक्स हो जाएगा। शरीर में जितनी भी थकान है पूरे दिन भर की, वो दूर हो जाएगी। और अब हम अपने मन को शांत करेंगे। उसके लिए आप क्या करें, बाईं तरफ करवट लेकर लेट जाएं। लेट गए, राइट नॉस्ट्रल को बंद कर लें। सिर्फ लेफ्ट से सांस लेना और छोड़ना। राइट नॉस्ट्रल बंद किया, लेफ्ट से इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल करते रहें। इस तरह से आपको सांसें लेते रहना है। हर सांस के साथ मन में ये भाव कि हम रिलैक्स होते जा रहे हैं, मन शांत होता जा रहा है, मुझे नींद आ रही है, इस तरह के भाव करते हुए लेफ्ट नॉस्ट्रल ब्रीदिंग करें। ये आपके ब्रेन को पूरी तरह से शांत कर देगा।
जितने भी थॉट्स चल रहे थे वो सब रुक जाएंगे, क्योंकि ये आपके पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है। इस वक्त आप सबसे ज़्यादा रेस्टफुल फील करते हैं। इस तरह से ब्रीदिंग करते हुए आपको कब नींद आ जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा, और ये नींद रेस्टफुल होगी, रिजुविनेटिंग होगी। अगले दिन जब आप उठेंगे तो आप बहुत अच्छा महसूस करेंगे। आंखें बंद करके सांसें लेते रहें, रिलैक्सेशन को महसूस करें और सो जाएं। शुभ रात्रि।